हेलो एवरीवन, मैं हूं jayesh rajgor और स्वागत है आप सभी का इस नए इंटरेस्टिंग यूट्यूब वीडियो में। दोस्तों, हम पढ़ रहे हैं 11th स्टैंडर्ड का OCM new syllabus यानी organisation of commerce and management. जी हाँ दोस्तों, 11th स्टैंडर्ड से ही सब्जेक्ट पर अपनी पकड़ बना लीजिए ताकि ये 12th स्टैंडर्ड का बेस आपको बनाने में मदद करे और बोर्ड एग्जाम भी आप 12th स्टैंडर्ड का अच्छे से दे सकें। जी हाँ दोस्तों, थियरी सब्जेक्ट है और थियरी सब्जेक्ट्स पर अभी से प्रभुत्व हासिल करना बहुत ज़रूरी होता है। फिर वो इकोनॉमिक्स हो, OCM हो या कोई और थियरी सब्जेक्ट SP जैसा, कहीं ना कहीं आपको अभी से लिख कर इसकी प्रैक्टिस करनी चाहिए। Organisation of commerce and management की बात करें तो ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जो commerce और management के गुण आपको अभी से सिखाना शुरू करता है। जी हाँ दोस्तों, 11th स्टैंडर्ड के अंदर कुल मिलाकर हम 8 चैप्टर्स पढ़ने वाले हैं, जिसमें introduction of commerce and business की हमने ऑलरेडी शुरुआत कर दी है। मेरे पिछले दो वीडियोस में हमने Business, Profession और Employment के बारे में जाना, उनके फीचर्स देखे और कहीं ना कहीं ये समझा कि ह्यूमन बीइंग को वांट्स को सेटिस्फाई करने के लिए, अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए एक्टिविटीज़ का सहारा लेना पड़ता है। एक्टिविटीज़ दो प्रकार की होती हैं, नॉन इकोनॉमिक और इकोनॉमिक एक्टिविटी। और इन्हीं इकोनॉमिक यानी पैसे से जुड़ी हुई एक्टिविटी में तीन एक्टिविटीज होती हैं, Business, Profession और Employment. इन्हीं तीन इंपॉर्टेंट चीज़ों के हमने फीचर्स भी देखे दोस्तों। अलग-अलग शॉर्ट कोड के माध्यम से हमने ये फीचर्स आपको याद करवाने की, इन्हें समझाने की कोशिश की है। अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा तो आई बटन पे क्लिक कीजिए, वहाँ से आपको ये दोनों ही वीडियोस मिल जाएंगे। और दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए, क्योंकि यहाँ पर आपको लगातार इकोनॉमिक्स, OCM और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के वीडियोस मिलते रहेंगे। दोस्तों, आज भी हम कुछ नया और कुछ खास पढ़ने जा रहे हैं। Organisation of commerce and management एक ऐसा थियरी सब्जेक्ट है जिसके अंदर पेपर पैटर्न के अनुसार एक बहुत महत्वपूर्ण चीज आती है जिसका नाम है Distinguish Between या डिफरेंस बिटवीन। जी हाँ दोस्तों, आपने टेंथ स्टैंडर्ड में भी कहीं ना कहीं Distinguish Between जैसी चीजें देखी होंगी। Distinguish between plays a very important role in papers like OCM। जी हाँ, ये OCM सब्जेक्ट का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। पेपर पैटर्न के हिसाब से OCM के अंदर ज़्यादातर जो भी Distinguish Between पूछे जाते हैं ये अनुमान 5 मार्क के होते हैं, 5 मार्क्स के लिए आते हैं। और कहीं ना कहीं आ, ये एक्सपेक्टेशन होती है एग्जामिनर्स की, पेपर चेकर की, कि आप एटलीस्ट 7 टू 8 पॉइंट्स में इनके आंसर्स लिखें। Distinguish Between का फ़ायदा ये है कि ये आपको कॉन्सेप्ट और ज़्यादा क्लियर करवा देते हैं और कहीं ना कहीं फीचर्स भी आप आसानी से याद कर लेंगे अगर आप Distinguish Between अच्छे से पढ़ लेते हैं। तो मेरा ये मानना है कि हमेशा हर चैप्टर में OCM में स्पेसिफिकली आपको Distinguish Between पे हमेशा ध्यान देना चाहिए। तो आज दोस्तों हमने ऑलरेडी Business, Profession और Employment के फीचर्स तो देख लिए, तो चलिए आज हम Distinguish Between Business, Profession और Employment देखते हैं, जिसके जरिए हम आसानी से और ज़्यादा इन तीनों कॉन्सेप्ट्स के बारे में समझ पाएं और इनके पॉइंट ऑफ डिफरेंसेस को जान पाएं। जी हाँ दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं।
हमने अभी तक जो देखा उसका अगर क्विक रिकैप करें तो हमने देखा है non economic activities, economic activities, जिसके अंदर हमने Business, Profession और Employment के बारे में जाना है। जी हाँ, हमने देखा कि all human beings require different types of goods and services to satisfy their needs, so they keep themselves busy in some or the other activities. All activities can be classified in economic and non economic. जी हाँ, हमारी जो ह्यूमन प्रजाति है ये कहीं ना कहीं अपने आप को बिजी रखती है अलग-अलग प्रकार की एक्टिविटीज़ में। ये नॉन इकोनॉमिक और इकोनॉमिक होती हैं। और जैसा कि मैंने कहा, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में Business, Profession और Employment ये तीनों बहुत महत्वपूर्ण हैं। जी हाँ, actions that involve production, distribution and consumption of goods and services at all levels within a society is called as economic activity. और नॉन इकोनॉमिक ऐसी एक्टिविटी होती है जहां पर, अ, डायरेक्टली हम, अ, कुछ मॉनेटरी ट्रांजैक्शन नहीं कर रहे हैं, ये पर्सनल नीड्स को सेटिस्फाई करने के लिए हम कल्चरल, सेंटिमेंटल या रिलीजियस एक्ट कर रहे हैं जो, अ, मॉनेटरी डायरेक्टली नहीं है, तो उसे नॉन इकोनॉमिक कहा जाता है। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं आगे और आज के क्वेश्चन की ओर नजर डालते हैं। आज का हमारा टॉपिक है difference between business, profession and employment. ये तीनों ही महत्वपूर्ण एक्टिविटीज के हमने ऑलरेडी फीचर्स कर लिए हैं। आज इन्हें पॉइंट ऑफ डिफरेंस के बेसिस पे देखते हैं, समझते हैं और इनके अलग-अलग बेसिक डिफरेंसेस क्या हैं वो जानने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले दोस्तों Meaning. जी हाँ, Meaning एक बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है, हमेशा याद रखिए ज्यादातर Distinguish Between में सबसे पहले आप शुरुआत Meaning से ही करेंगे। जी हाँ, Meaning में in this economic activity goods and services are produced and distributed. जी हाँ, हमने ऑलरेडी Business के बारे में ये जाना है और आप सब जानते ही हैं Business एक ऐसी इकोनॉमिक एक्टिविटी है जहां आप प्रोड्यूस करते हैं और फिर डिस्ट्रीब्यूट करते हैं प्रॉफिट कमाने के लिए। कहीं ना कहीं आप वांट्स को सेटिस्फाई कर रहे हैं लोगों के by production and then distribution, production and then distribution. तो Meaning बहुत सिंपल है Business का, जहां आप लिख सकते हैं प्रोडक्शन एंड डिस्ट्रीब्यूशन में डील करता है। इसके अलावा अगर Meaning देखें Profession का, तो in this economic activity expert services are rendered. जैसा कि आप जानते हैं Profession प्रोफेशनल्स से रिलेटेड है। एजुकेशनल Qualification हासिल करने के बाद जो प्रोफेशनल बनता है वो अपनी एजुकेशनल सर्विसेज यानी अपनी प्रोफेशनल सर्विसेज रेंडर करता है और उसके बदले में पैसे लेता है। तो बात बहुत सिंपल है, ये एक ऐसी एक्टिविटी है जहां एक्सपर्ट सर्विसेज दी जाती हैं और उसके बदले में पैसे लिए जाते हैं। Employment की अगर बात करें तो दोस्तों किसी और के लिए काम करना। In this economic activity one person works under another person. तो तीनों के Meaning आपके सामने हैं दोस्तों, point of difference, meaning, business, profession, employment. यहां याद रखिए Business के अंदर प्रोड्यूशन, प्रोडक्शन एंड डिस्ट्रीब्यूशन। इसके अलावा Profession में याद रखिए एक्सपर्ट सर्विसेज रेंडर्ड और Employment में works for under some other person. बढ़ते हैं आगे दोस्तों, अगला पॉइंट ऑफ डिफरेंस है Reward एंड Return. जी हाँ, क्या मिलेगा, ये तीनों ही एक्टिविटीज के Return क्या हैं? तो Business में प्रॉफिट मिलेगा बिजनेसमैन को, बिजनेसमैन अर्न्स प्रॉफिट। अगर Profession की बात करें तो मैंने जैसा कि फीचर्स में भी बताया था, प्रोफेशनल अर्न्स फीस, वो चार्ज करते हैं fees for their professional services. इसके अलावा एन एम्प्लॉय रिसीव्स वेजेस और सैलरी, यानी तीनों के ही रिवॉर्ड्स आप समझ रहे होंगे दोस्तों। बिजनेसमैन कमाता है प्रॉफिट, प्रोफेशनल कमाता है फीस जो अपनी सर्विसेज के बदले में वो चार्ज करता है, और एम्प्लॉय को सैलरी या वेजेस मिलती हैं। तो इस प्रकार तीनों के ही Reward और Return आपके सामने है। बढ़ते हैं आगे दोस्तों, अगला पॉइंट ऑफ डिफरेंस है Capital Investment. जी हाँ, Capital Investment, कितना पैसा लगाना पड़ता है। तो Business के अंदर depends on the size and nature of business. अगर आप एक बहुत बड़ा Business बना रहे हैं, बड़ा ऑर्गेनाइजेशन खड़ा करना चाह रहे हैं, तो कैपिटल हाई हो सकता है। अगर छोटा सा Business है तो कैपिटल कम भी हो सकता है। अगर Profession की बात करें दूसरी तरफ तो limited capital investment is required except the self employed professional. यानी अगर आ, आप किसी ऑर्गेनाइजेशन के अंडर काम कर रहे हैं, एज अ प्रोफेशनल अपनी सर्विसेज दे रहे हैं, तो वहाँ कैपिटल उतना नहीं लगेगा। लेकिन जब आप सेल्फ एम्प्लॉयड यानी खुद का क्लिनिक डॉक्टर खोल रहे हैं तो वहाँ उसे थोड़ा बहुत कैपिटल लग सकता है। तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं लिमिटेड कैपिटल, ये वर्ड याद रख लीजिए, लिमिटेड कैपिटल फॉर प्रोफेशनल। इसके अलावा Employment की बात करें तो no capital investment is necessary. देखिए दोस्तों, तीनों के पॉइंट ऑफ डिफरेंस बहुत ही सिंपल से याद रखिए। Business के अंदर depends on the size of business, याद रखिए Profession के अंदर लिमिटेड कैपिटल, और याद रखिए Employment में नो कैपिटल। तो उम्मीद करता हूं ये पॉइंट ऑफ डिफरेंस भी आपको समझ आ रहा होगा। पॉइंट नंबर चार की ओर बढ़ें तो वो है Nature Of Work, काम का नेचर कैसा है, क्या एग्जैक्टली है। तो it provides goods to services, goods and services to the public, यानी Business जो है ये गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस और डिस्ट्रीब्यूट करता है, हमने Meaning में भी देखा। तो वही करना इसका Nature Of Work है, वही इसका रूट काम है, मेन काम यही है कि गुड्स और सर्विसेज प्रोड्यूस करो और डिस्ट्रीब्यूट करो। अगर Profession की बात करें तो रेंडर्स पर्सनलाइज्ड एक्सपर्ट सर्विसेज, जो एजुकेशनल Qualification हासिल किया है, जिस चीज में आप माहिर हैं उसी की सर्विसेज आप दे रहे हैं और उसके बदले में फीस चार्ज कर रहे हैं। और इसीलिए Nature Of Work क्या है, it renders personalised expert services. बढ़ते हैं आगे Employment, तो जो काम आपको बॉस देगा, जो टास्क आपको बॉस देगा वो आपको कंप्लीट करना है, यही इसका Nature Of Work है। They perform the work as per service contract, यानी जब आपको काम पे रखा गया, आपको जो आपको प्रोफाइल बताया गया कि आपको ये काम करना है, वो आपको कंप्लीट करके देना होता है। तो इस प्रकार दोस्तों ये पहले चार पॉइंट्स हमने देखे, meaning, reward and return, capital investment और Nature Of Work. बढ़ते हैं अगले पॉइंट्स की ओर। सबसे पहले यहां पर पॉइंट है qualification, point of difference qualification. अब बिजनेसमैन ये क्वालिफाइड हो ऐसा कहीं कंपलसरी नहीं है, इट इज़ नॉट प्रिस्क्राइब्ड। कोई मिनिमम Qualification कंपलसरी है ऐसा कहीं नहीं लिखा है। हमने देखा है कई ऐसे देश में हमारे उदाहरण हैं जिन्होंने कॉलेज ड्रॉप आउट्स हैं, स्कूल ड्रॉप आउट्स हैं, लेकिन फिर भी सक्सेसफुल Business खड़े किए हैं। तो यहाँ पर Business के अंदर कोई ऐसा प्रिस्क्राइब Business के लिए Qualification नहीं है। इसके अलावा अगर हम बात करें Profession की तो बहुत ज़रूरी है भाई, पढ़ना तो पड़ेगा प्रोफेशनल बनने के लिए, एक्सपर्ट नॉलेज, ट्रेनिंग, आपको सर्विसेज देनी है आपके प्रोफेशनल एजुकेशनल Qualification के बेसिस पे, और इसीलिए Qualification Profession के लिए बहुत मस्ट है। जी हाँ, अगर मैं Business की बात करूं फिर एक बार तो no minimum qualification is prescribed, और Profession की बात करें तो expert knowledge and training in a particular field is needed. Employment की बात करें तो it is prescribed by the employer, यानी आपको जहां जॉब मिलने वाली है या जहां आप इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं वो जो Qualification चाहता है वो आपके पास होनी चाहिए, होगी तो फिर मिल गया आपको जॉब, समझ लीजिए। तो it is prescribed by the employer. तो दोस्तों ये Qualification पॉइंट ऑफ डिफरेंस तीनों का आपके सामने। बढ़ते हैं अगले पॉइंट की ओर। अगला पॉइंट है Decision Making, निर्णय लेने की क्षमता या निर्णय कैसे लिए जाते हैं। तो Business के अंदर businessman are free to take the decisions. मालिक हूं भाई, मैं अपने हिसाब से डिसीजन लूंगा, बिजनेसमैन हूं, तो बिजनेसमैन जो है वो फ्री है to take any decisions because it's his business, he is running the business, he is the owner of the business, तो वो लेने वाला है डिसीजंस। Profession की बात करें तो professionals take expert decisions in their profession. क्यों? क्योंकि उन्हें टेक्निकल नॉलेज है, एजुकेशनल स्किल्स हैं, उनके पास पर्याप्त Qualification है कि वो एक्सपर्ट डिसीजंस ले सकते हैं। अगर Employment के अंदर आए तो दोस्तों ये नौकर और मालिक का खेल है, तो नौकर डिसीजंस नहीं ले सकता, वो सिर्फ काम ही कर सकता है। और इसीलिए याद रखिए employee does not have any power to take any decisions. यानी आप तीनों का ही समझ सकते हैं Decision Making. सबसे पहले businessman are free to take decisions, मालिक है, Profession एक्सपर्ट डिसीजंस ले सकता है, और employee does not have the power to take decisions. बढ़ते हैं अगले पॉइंट की ओर, Risk कौन कितना उठाता है। तो Business की अगर बात करें तो बहुत Risk है भाई, अनसर्टेनिटी बहुत है, Business चलेगा नहीं चलेगा, Capital Invest करने के बाद, इतना पैसा लगाने के बाद सक्सेसफुल होगा या नहीं, इसकी कोई गारंटी नहीं है, तो बहुत ज़्यादा Risk है, हाई Risk है Business के अंदर। Yes, profit is uncertain and irregular, so high risk is present, यानी बहुत ज्यादा Risk जो है ये दोस्तों होने ही वाला है Business के अंदर। अगर बात करें Profession की तो fees is generally not certain and regular. यहां भी आप जिसको सर्विस देंगे वही आपको फीस देने वाला है, तो ये भी सर्टन या फिक्स्ड नहीं है, रेगुलर नहीं है। डॉक्टर के पास जब तक पेशेंट्स आ रहे हैं वो फीस ले रहा है, पेशेंट्स नहीं है तो फिर वो फीस किससे लेगा। तो कहीं ना कहीं याद रखिए फीस इन जनरल जो है वो भी सर्टन और रेगुलर नहीं है। बढ़ते हैं Employment की ओर, तो यहाँ एक पॉजिटिव पॉइंट आपको देखने मिलेगा, जो नौकर आदमी है ना उसको पगार मिलने वाली है, क्योंकि टेंशन तो बॉस ले रहा है, तो बॉस को मंथली जो भी फिक्स्ड किया है सैलरी या वेजेस वो देने होंगे। Fixed and regular pay is given by employer as per contract, so no risk is involved. देखिए तीनों ही आप समझ सकते होंगे, Risk बिजनेसमैन के लिए बहुत हाई है, बहुत ज़्यादा है, ज़्यादा अनसर्टेनिटी है। Profession के अंदर यहाँ पर generally no certainty of fees and it's not regular as well. और Employment की अगर बात करें तो यहाँ पर कोई Risk नहीं है, मंथली सैलरी या वेजेस आने ही वाले हैं। अगर Examples देखें दोस्तों आखिरी पॉइंट के तौर पर, तो Business के एग्जाम्पल है बिल्डर्स, ग्रॉसर्स, सुपरमार्केट्स एक्सेट्रा, ये बड़े Business हाउसेज हैं। इसके अलावा Profession की बात करें तो doctor, CA, lawyer, teacher etcetera. इसके अलावा अगर Employment की बात करें तो क्लर्क, टीचर, ऑफिसर्स एक्सेट्रा, ये कुछ Examples आप समझ सकते हैं Employment के। तो दोस्तों इस प्रकार हमने आठ पॉइंट का ये डिफरेंस बिटवीन देखा है Business, Profession और Employment का। अब दोस्तों हम इसे एग्जाम में कैसे याद करके आसानी से प्रेजेंट कर सकें, तो शॉर्ट कोड बहुत सिंपल सा है दोस्तों। इन आठों पॉइंट्स को आसानी से समझने के लिए, आसानी से लिखने के लिए हमारा शॉर्ट कोड है -MCQ TREND. जी हाँ दोस्तों, -MCQ TREND. M से Meaning आपको लिखना है, C से Capital Investment डिफरेंस है, इसके अलावा Q से qualification, MCQ meaning capital investment और qualification, meaning capital investment qualification. Trend के अंदर टी साइलेंट है दोस्तों, आर से Reward Return, तीनों का पॉइंट ऑफ डिफरेंस है, Risk आर से, ई से Examples और एन से nature of work and D से Decision Making. तो इस प्रकार आठों पॉइंट्स आप आसानी से समझ सकते हैं, याद रख सकते हैं। MCQ trend, MCQ trend. Question का नाम है Distinguish बिटवीन या difference between business, profession, employment. Exam में या तो Business और Profession का Distinguish आ सकता है, या Profession और Employment का आ सकता है, या Business और Employment का आ सकता है। अपने हिसाब से एग्जामिनर आपका कॉलेज का टीचर सेट कर सकता है। दोस्तों Business, Profession और Employment के Distinguish को याद करने के लिए हमारा शॉर्ट कोड है -MCQ TREND, जहां M से Meaning, C से Capital Investment, Q से Qualification, R से Reward and Return, R से Risk, E से Examples और N for Nature of Work and D से Decision Making. तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो समझ आया होगा, आसानी से इसे लिखकर प्रैक्टिस कीजिए। हम मिलेंगे फिर एक बार कुछ और नए वीडियोस के साथ, तब तक के लिए बने रहिए हमारे चैनल पर। Do like, share and subscribe.